Hello friends, this is Akram Sheikh and you are watching Honest Tutorial. Friends, आज हम वीडियो के अंदर देखेंगे ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का SPCC यानी कि secretarial practice and commercial correspondence का सेक्रेटरियल प्रैक्टिस का जो फर्स्ट चैप्टर है Issue of shares उसका फिफ्थ पार्ट, यानी ऑलरेडी इसके फोर चार वीडियो जो है वो हम लोग देख चुके हैं। तो आज हम पांचवें वीडियो के अंदर इस चैप्टर के अंदर हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे शेयर कॉल्स। तो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स मैं आपको ये बता दूं कि आप लोगों को अगर मेरी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि आपको इलेवेंथ और ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के Accountancy, बिजनेस यानी कि OCM और SPCC के आपको वीडियोस मेरी चैनल पे देखने को मिलेंगे। अगर फ्रेंड्स आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लास्ट तक देखिएगा और इसको लाइक कीजिएगा और आपके फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कीजिएगा। तो शुरू करते हैं हम लोग यहाँ पे शेयर कॉल्स के साथ, यानी आज का जो टॉपिक है वो है शेयर कॉल्स। इसमें हम लोग देखेंगे शेयर कॉल्स क्या है, उसकी क्या Provision है इसके रिगार्डिंग, फिर इसकी जो प्रोसीजर क्या होती है वो भी हम देखेंगे, और साथ में हम लोग देखेंगे एक सेक्रेटरी जो होता है उसकी क्या ड्यूटी होती है शेयर कॉल्स के रिगार्डिंग। तो शुरू करते हैं हम लोग शेयर कॉल्स से। पहले क्या होता है इसका मतलब हम लोग देखते हैं। When a company issues shares, it may call the face value of the share in installment instead of a single payment of total amount to be called on application. यानी जब कंपनी अगर शेयर को इश्यू करती है तो उसका जो फेस वैल्यू जो होती है वो फेस वैल्यू को वो इंस्टॉलमेंट में, इंस्टॉलमेंट यानी कि हफ्तों में ये पैसे को मंगाती है, यानी सारा पैसा जो है वो एप्लीकेंट को एप्लीकेशन के टाइम पे ही वो भरना नहीं पड़ेगा। तो इसको बोलते हैं शेयर कॉल, यानी कि इंस्टॉलमेंट में जो पैसा, जो फेस वैल्यू है जो शेयर की, उसको हम लोग हफ्तों में यानी कि टुकड़े टुकड़े में कंपनी मंगवा रही है, तो उसको बोलते हैं share call. Thus, call on share means the amount payable for the share called up by the company. और कॉल ऑन शेयर का मतलब क्या होता है कि जब कंपनी, पहले तो क्या होगा, जो फेस वैल्यू हो गया, हम लोग ने आगे के वीडियो में भी हमने देखा कि five, minimum five percent of face value जो है वो एप्लीकेशन के टाइम पे तो उनको भरना है, बाद में फिर अलॉटमेंट होगा तो अलॉटमेंट के टाइम पे कुछ नक्की किया होगा वो वाली अमाउंट इनको यहाँ पे भरनी पड़ेगी एप्लीकेंट को। फिर उसके बाद जब जब कंपनी कॉल करेगी यानी बताएगी कि भाई अभी इतना अमाउंट बाकी है, आपका शेयर का कीमत भरनी बाकी है, तो वो हफ्ते का जो टाइम होगा, इंस्टॉलमेंट का जब टाइम होगा तब वो बताएगी कंपनी, और उस जो उसका जो एक टाइम लिमिट दी होगी वो टाइम लिमिट के अंदर फिर जो एप्लीकेंट है, जो शेयर होल्डर होगा, उसे वो पैसा भरना पड़ेगा। तो इसको क्या बोलते हैं, call on share means the amount payable for the shares called up by the company. यानी जब कंपनी ने जब कॉल किया और जब आप उसका पेमेंट करते हो तो उसको बोलते हैं कॉल ऑन शेयर्स। When, uh, friends आपको ये भी बता दूं कि ये आपको ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के Accountancy के अंदर भी ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा, तक क्योंकि आपको ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का जो Accountancy उसका सेकंड पार्ट है उसमें भी पहला चैप्टर वही है आपका Issue of shares. और अगर ये कंसेप्ट आपको अगर क्लियर है तो आपको Accountancy में भी समझने में बहुत ही फ़ायदा कारक रहेगा आपको। When an person makes an application to purchase shares and pays the application money, he is responsible to pay the balance amount at the time of share allotment and on calls. जो व्यक्ति जिसने शेयर के लिए एप्लीकेशन की है, अगर उसको अलॉटमेंट हो जाता है तो वो खुद यहाँ पे जिम्मेदार रहेगा कि अब वो अलॉटमेंट के टाइम पे जो नक्की किया गया वो पैसा भरे, और फिर जब कंपनी जब कॉल करती है, यानी जब कंपनी बताएगी कि आपको अभी ये पेमेंट इतना इतना पेमेंट आपको करना है, उस वक्त के ऊपर वो कम्प्लीटली उसका पेमेंट करने की जिम्मेदारी यहाँ पे किसकी बनती है, यहाँ पे शेयर होल्डर की यहाँ पे ये जिम्मेदारी बनती है। Call on share means the amount called up by the company from shareholder on shares not fully paid up. Call on share का मतलब क्या है कि जो कंपनी ने कॉल किया कि भाई अभी तक पूरा पेमेंट इसका हुआ नहीं है, उसका पेमेंट आप लोग करें, उसको बोलते हैं call on shares. It is the responsibility of shareholder to pay the amount of call on share when called up by the company in accordance to the provisions of the articles. यानी आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन के Provisions के तहत जो शेयर होल्डर है वो उसकी जिम्मेदारी रहेगी, रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी कि भाई जब भी कंपनी की तरफ से बताया जाए जो पेमेंट उसका बाकी है, शेयर होल्डर ने जो पैसा अभी तक नहीं भरा है, जब कंपनी उसे बताएगी, उसे टाइम लिमिट देगी, वो टाइम लिमिट के अंदर उसे वो पैसा भरना पड़ेगा। If such shares are on joint not individual name, the responsibility to pay the call is held jointly. अगर शेयर अगर जॉइंटली खरीदे गए हैं, जॉइंटली उसके लिए अप्लाई किया गया है, तो फिर यहाँ पे जो जॉइंटली जितने भी लोग उसमें एप्लीकेंट थे उन लोग की सबकी जिम्मेदारी बनेगी कि जो कॉल का जो अमाउंट है, यानी इंस्टॉलमेंट का जो अमाउंट है, वो उसको टाइम के अंदर भर दे। अब इसके रिगार्डिंग कुछ Provision है, Provisions of the companies act regarding share call. तो share call के लिए कंपनी में, कंपनीज एक्ट के तहत कुछ इसके Provision है, वो देखते हैं हम लोग। There should be a provision in the articles of uh, article of the company to make calls on share. सबसे पहले तो अगर कंपनी को अगर कॉल्स के यानी कि उसको इंस्टॉलमेंट में अगर अपना शेयर एप्ली शेयर का अमाउंट फेस वैल्यू जो है अगर वो मंगवाना चाहती है पब्लिक से, तो सबसे पहले तो इस तरह के शेयर कॉल्स में अगर इश्यू करना है तो उसके रिगार्डिंग पहले तो आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन के अंदर इसका Provision होना ज़रूरी है। Second, call on the same class of shares must be uniform without any bias. अगर इक्विटी शेयर है तो हर उस टाइम पे जितने भी शेयर्स हमने इश्यू किए थे तो सबके लिए इक्वल कानून होना चाहिए, किसी के लिए यानी यहाँ पे यूनिफॉर्मिटी होनी चाहिए, यानी किसी के लिए अलग नियम किसी के लिए अलग नियम नहीं है, सबके लिए इक्वल। अगर दस रुपये का शेयर है एप्लीकेशन के टाइम पे अगर दो रुपये मंगा है, तो अगर अलॉटमेंट के टाइम पे अगर दो रुपये मंगाते हैं तो सबके पास दो रुपये ही मंगवाया जाएगा। फिर अगर हम फर्स्ट कॉल करते हैं, फर्स्ट कॉल के टाइम पे अगर हम लोग टू रुपीज़ अगर हम लोग मांग रहे हैं कंपनी, तो सबके पास दो रुपये ही मंगवाने हैं। फिर सेकंड कॉल करते हैं, वापस दो रुपये मंगवाते हैं, तो सबके पास दो रुपये, यानी यूनिफॉर्मिटी मेंटेन रहनी चाहिए। यानी ऐसा नहीं कि किसी शेयर होल्डर से तीन मंगवाया किसी से दो मंगवाया, ऐसा नहीं, सबके साथ इक्वल यहाँ पे बर्ताव किया जाएगा।
Then third provision है, a resolution must be passed in the meetings of the board of director before making a call. जब भी हम लोग कॉल करेंगे, कॉल करना मीन्स के इंस्टॉलमेंट का जब पैसे के लिए हम लोग डिमांड करेंगे हमारे शेयर होल्डर्स को, उसको बोलते हैं कॉल। तो जब भी ये कॉल करने का जब बारी आएगी तो उसके पहले हमें एक रेजोल्यूशन पास करवाना पड़ेगा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के पास, यानी एक मीटिंग की जाएगी और मीटिंग के अंदर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के लिए रिगार्डिंग इसके कॉल के लिए यहाँ पे एक रेजोल्यूशन पास करेंगे और उसके बाद ही फिर ये कस्ट-, जो हमारे शेयर होल्डर्स है उनको इसके बारे में नोटिस भेजी जाएगी। Demand notice of share call must indicate the amount of call, time limit, place of payment of calls and date etcetera. जब ये रिजोल्यूशन पास हो जाएगा तो यहाँ पे फिर जो शेयर होल्डर्स है उन्हें एक नोटिस भेजी जाएगी। उन नोटिस के जरिए उनको बताया जाएगा कि आपको ये इंस्टॉलमेंट में कितना अमाउंट भरना है, कितने टाइम के अंदर भरना है, उसकी टाइम टाइम लिमिट दी जाएगी, प्लेस ऑफ पेमेंट कौन सी जगह पे जाके आपको ये पेमेंट करना है, एंड डेट कौन सी डेट तक आपको ये पैसा भर देना है। ये सारी उसको नोटिस यानी शेयर होल्डर्स जो है उनको नोटिस के जरिए ये इंफॉर्मेशन भेजी जाएगी। Then fifth, share transfer and voting rights of the member can be suspended till the call money is paid. अब क्या है, यहाँ पे जो शेयर होल्डर है अभी तक उसने शेयर की पूरी कीमत तो भरी नहीं है। क्यों? क्योंकि अभी तक वो इंस्टॉलमेंट भर रहा है अभी, यानी पहले उसने एप्लीकेशन के टाइम पे पैसा भरा, बाद में अलॉटमेंट के टाइम पे पैसा भरा है, लेकिन अभी भी उसका पैसा भरना बाकी है। जब तक वो पूरा पेमेंट नहीं कर देता है तब तक उसे जो है वो शेयर जो उसके पास है वो किसी और को ट्रांसफर भी नहीं कर सकता है, और दूसरे नंबर पे उसको जो वोटिंग राइट्स जो उसका अधिकार जो है वो वोटिंग का अधिकार भी उसे नहीं मिलेगा। तो जब तक ये फुल्ली पेड अप नहीं हो जाता तब तक इसे ये दो चीज़ का अधिकार नहीं मिलेगा। एक तो है शेयर ट्रांसफर नहीं कर सकता है और दूसरा उसे वोटिंग राइट नहीं मिलेगा। फिर उसका फिफ्थ Provision है, amount of call on share received is deposit with a bank by opening a share call account. जैसे कि जब एप्लीकेशन जब कर रहे थे एप्लीकेंट, तब कंपनी ने एक अकाउंट खोला था, वो था एस्क्रो अकाउंट। वो एस्क्रो अकाउंट के अंदर सिर्फ शेयर एप्लीकेशन का अमाउंट हम लोग कलेक्ट करते थे, यानी कंपनी कलेक्ट करती थी। जब इंस्टॉलमेंट की बात आएगी, जब अगर कंपनी अगर इंस्टॉलमेंट मैंने कॉल्स के जरिए अगर, अ, शेयर का अमाउंट रिसीव करना चाहती है, तब यहाँ पे उसके लिए एक अलग, यानी एप्लीकेशन के टाइम पे एस्क्रो अकाउंट तो खोला ही था, लेकिन उसके बाद जो इंस्टॉलमेंट का जो पैसा आएगा, क्योंकि एस्क्रो अकाउंट में तो क्या होगा, जब एप्लीकेशन का जब बात खत्म हो जाएगी, अलॉटमेंट जब हो जाएगा, तो वो एस्क्रो बैंक अकाउंट जो है वो बंद कर दिया जाएगा। अब हमें इंस्टॉलमेंट में पैसे मंगाने, कंपनी इंस्टॉलमेंट में पैसे मंगाई तो अब पैसा कहाँ पे मंगवाएगी, तो उसके लिए कंपनी एक अलग अकाउंट खोलेगी, वो होगा Share call अकाउंट। वो Share call अकाउंट के अंदर ये पैसा डिपॉजिट करेंगे कौन, जो शेयर होल्डर्स है वो यहाँ पे Share call अकाउंट जो होगा उसके अंदर ये लोग डिपॉजिट करेंगे। तो इसके लिए कंपनी को एक Share call अकाउंट यहाँ पे ओपन करना पड़ेगा। फिर उसके बाद है there should be an interval of at least one month between the payment of two instalment.
ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको एमसीक्यू या तो वन मार्क में आ सकता है कि भाई दो इंस्टॉलमेंट है उसके बीच में कितना अंतर होना चाहिए। तो दो इंस्टॉलमेंट है उसके बीच में कम से कम एक महीने का डिस्टेंस होना ज़रूरी है, एक महीने का गैप होना ज़रूरी है, क्योंकि जब भाई शेयर होल्डर है उसे पेमेंट करना है तो उसे भी व्यवस्था करनी पड़ेगी ना। तो एक बार कॉल आया यानी फर्स्ट इंस्टॉलमेंट भरने का जब टाइम आया तो उसका जो टाइम लिमिट दी गई थी उससे दूसरा जो इंस्टॉलमेंट भरने का जो टाइम लिमिट है उन दोनों के बीच में कम से कम एक महीने का गैप होना ज़रूरी है। और लास्ट Provision है इसके अंदर, the company can charge interest on call amount not received in prescribed time limit, however directors may waive such interest partly और फुल्ली। क्या बताया यहाँ पे कि अगर कॉल मनी भरने का जो टाइम दिया गया था, टाइम लिमिट जो हमें दी गई है शेयर होल्डर्स को, वो शेयर होल्डर अगर उस टाइम लिमिट के अंदर वो पैसा नहीं भरता है तो उसके बाद अगर वो पैसा भरता है तो कंपनी उसके पास से इंटरेस्ट भी चार्ज कर सकती है, यानी उसके ऊपर ब्याज भी ले सकती है। लेकिन डायरेक्टर्स के हाथ में है, अगर वो वेव ऑफ करना चाहता है, यानी अगर उसको माफ़ करना चाहता है, जो इंटरेस्ट है इंटरेस्ट माफ़ कर सकता है, कॉल मनी माफ़ नहीं कर सकता है। तो डायरेक्टर के हाथ में, डायरेक्टर अगर चाहता है कि भाई जो शेयर होल्डर है उसको जो कॉल मनी भरने के अंदर जो लेट हो गया है कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसको जो इंटरेस्ट जो भरना था वो हम लोग इंटरेस्ट माफ़ कर सकते हैं। वो कौन कर सकता है? सिर्फ डायरेक्टर कर सकता है। और किस चीज़ को कर सकता है? सिर्फ इंटरेस्ट को ही माफ़ कर सकता है, कॉल मनी को माफ़ नहीं कर सकता है। फिर अगर वो चाहे तो इंटरेस्ट जो है वो पार्टली यानी कि थोड़ा उसमें से, अ, माफ़ कर सकता है, या चाहे तो वो पूरा भी इंटरेस्ट माफ़ कर सकता है। तो ये था हमारे प्रोविजंस थे किस चीज़ के लिए, शेयर कॉल्स के लिए। अब हम देखते हैं इसकी प्रोसीजर क्या है। Procedure of making share calls. The company can make call on shares by observing statutory provisions and provisions of articles. For this purpose, the company is required to follow certain procedure as under. उसके लिए पहली प्रोसीजर में सबसे पहला स्टेप क्या है, resolution regarding share calls. A resolution for making calls is required to be passed in the meeting of board of directors. The resolution should contain information about amount of call per share and the last date of the payment. जब भी हमें इंस्टॉलमेंट यानी कॉल्स के अंदर अगर हमें इश्यू करना है तो सबसे पहले हमें बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की एक मीटिंग बुलानी है और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की मीटिंग के अंदर हमें एक रिजोल्यूशन पास करवाना पड़ेगा। लेकिन इसके लिए सबसे पहले हमारे पास आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में इसके लिए Provision होना जरूरी है। अगर Provision होगा तो ही हम लोग इस प्रकार से शेयर को इश्यू कर सकते हैं। फिर जब रिजोल्यूशन पास होगा तो रिजोल्यूशन के अंदर इसकी एक इन्फॉर्मेशन होगी, इसमें बताया होगा कि हम कॉल के ऊपर कितना अमाउंट हम लोग हमारे शेयर होल्डर्स के पास से मंगवाएँगे। तो यहाँ पे लिखा है information about amount of call per share, एक शेयर पे हम लोग कितनी अमाउंट हम लोग मंगवाएँगे, and the last date of payment, और लास्ट डेट कौन सी होगी, शेयर होल्डर्स को पेमेंट करने का आखिरी दिन कौन सा होगा, ये भी हमारा रिजोल्यूशन के अंदर मेंशन किया होगा। फिर सेकंड पॉइंट है हमारा closure of register of members.
The register of members and the register of share transfer is kept closed for some days for the preparation of list of members and for sending notice of calls to the shareholders. यानी जो रजिस्टर ऑफ मेंबर्स जो है, जहाँ पे शेयर होल्डर्स है, उसका नाम जो दर्ज किया गया है एज ए मेंबर, वो रजिस्टर और शेयर ट्रांसफर जो होगा, ये दोनों प्रक्रिया थोड़े दिनों के लिए इसको क्लोज कर दी जाएगी। For some days, kept close for some days को थोड़े दिन के लिए बंद की जाएगी। For the preparation of list of the members and for sending notice of call to the share holders. क्यों बंद किया जाएगा? क्योंकि अब यहाँ पे इन्हें लिस्ट बनानी है कि भाई हमें कौन-कौन से शेयर होल्डर्स को कॉल मनी के लिए हमें नोटिस भेजनी है ताकि वो काम वो आसानी से कर सके। तो इसलिए यहाँ पे जो शेयर में रजिस्टर ऑफ मेंबर और रजिस्टर ऑफ शेयर ट्रांसफर है, ये दोनों रजिस्टर को वहाँ पे क्लोज किया जाएगा। And notice should be given in newspaper 7 days before the closure of register of the members and register of share transfer. अब जब हम ये दोनों रजिस्टर बंद करने वाले हैं, यानी कि रजिस्टर ऑफ मेंबर्स और रजिस्टर ऑफ शेयर ट्रांसफर, ये दोनों जब रजिस्टर हम बंद करने वाले हैं, उसके 7 दिन पहले हमें कंपनी को न्यूज़पेपर के अंदर एक नोटिस देनी पड़ेगी कि भाई हम शेयर कॉल्स का पैसा मंगवाने वाले हैं, तो ये दो जो रजिस्टर जो है वो हम लोग अभी क्लोज करने वाले हैं। तो 7 दिन के अंदर अगर आपको किसी को ट्रांसफर करना है तो आप कर सकते हैं। ये हो गई इसका second procedure. Now the third procedure is preparation of list of calls on share. अब यहाँ पे कॉल्स जो हम मंगवा रहे हैं, यानी कि जो पैसा मंगवा रहे हैं जो शेयर्स के ऊपर, उसका एक लिस्ट बनेगा। A call list is prepared after closing the register of the members which contains following details. ये लिस्ट कब बनेगी? जब हम रजिस्टर जो है मेंबर्स का उसको क्लोज करेंगे उसके बाद। तो उसमें क्या-क्या डिटेल मेंशन की होगी? तो सबसे पहले है name and address of the member, उसके बाद है नंबर ऑफ शेयर्स, फिर amount of call, amount of call in advance if any, amount payable by the member and date by which the payment has to be made. यानी किसके क-, कौन सा शेयर होल्डर है, उसका नाम, उसका पता, फिर उसके पास कितने शेयर्स है और अमाउंट ऑफ कॉल, एक शेयर के ऊपर कितनी अमाउंट है, उसके पास जो टोटल शेयर्स है उसके ऊपर टोटल की कितनी अमाउंट बनती है वो बताएँगे यहाँ पे। Amount of calls in advance, अगर कोई शेयर होल्डर ने एडवांस में कोई पेमेंट कर चुका है तो वो भी इसके अंदर मेंशन किया होगा। Amount payable by the member, कितनी पेमेंट अब उसे करनी है मेंबर को, टोटल शेयर होल्डर है वो, जो शेयर होल्डर है वो टोटल उसके पास जो शेयर है उसकी कितनी टोटल अमाउंट उसे पे करनी है वो भी उसमें मेंशन किया होगा। And date by which the payment has to be made, यानी कौन सी तारीख तक ये पेमेंट उसे करना है, इसकी पूरी एक लिस्ट बनाई जाएगी। Now fourth one, information to the bank, यानी अब यहाँ पे बैंक को जानकारी दी जाएगी। तो यहाँ पे share call अकाउंट एक खोला गया है तो बैंक को भी जानकारी दी जाएगी। Once the call list is ready, secretary sends a copy of call list to the banker of the company.
It is also intimated to the bank to collect the call money on behalf of the company and credit the same to the share call account. यहाँ पे जो सेक्रेटरी हो उसकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी कि वो जो लिस्ट जो बनाई है वो लिस्ट यानी कितने कौन शेयर होल्डर्स है, उसका नाम, एड्रेस, फिर उसके पास नंबर ऑफ शेयर्स कितने, उसके पास से कितनी अमाउंट कलेक्ट करनी है, उसके पूरी डिटेल यहाँ पे बैंक को सबमिट की जाएगी, ताकि बैंक इसके जरिए जो बैंक के अंदर जो share call अकाउंट जो खुलाया गया है उसके अंदर वो, वो शेयर होल्डर आके उसमें पैसा डिपॉजिट करवा सकता है। नाउ नेक्स्ट प्रोसीजर है सेंडिंग नोटिस ऑफ कॉल। अब नोटिस भेजी जाएगी किसको, शेयर होल्डर्स को। A letter informing the amount of call to be paid is sent to every member by registered post after preparation of the list of call on shares. अब call on shares की जो लिस्ट हमने बनाई है कि हमें कौन से शेयर होल्डर्स के पास से कितनी अमाउंट हमें मंगवानी है, इसका जो लिस्ट बन गया है उसका फिर एक लेटर रजिस्टर्ड पोस्ट के जरिए यहाँ पे इनको भेजा जाएगा। This letter is called notice for call, और ये जो लेटर है उसको बोला जाता है नोटिस फॉर कॉल। तो ये भी जो नोटिस फॉर कॉल जो यहाँ पे आपको बताया, ये आपको एमसीक्यू या तो वन मार्क में ये भी पूछा जाता है। The notice must reach the member 14 days before the prescribed date of payment of call money. यानी जो कॉल मनी भरने की जो डेट है उससे 14 दिन पहले ये नोटिस जो है वो शेयर होल्डर के पास पहुंच जानी चाहिए। यानी जो लास्ट डेट है उसके 14 डेज पहले ये नोटिस जो है वो शेयर होल्डर के पास पहुंचनी चाहिए। तो इस तरह से अरेंजमेंट करना पड़ेगा कंपनी सेक्रेटरी को। फिर payment of call on share. Shareholders pay the amount of call to the bank within 14 days of the receipt of the notice of share calls. अब 14 डेज जैसे आपको अगले पॉइंट में बताया आपको कि जो उसका लास्ट डेट था उसके 14 डेज के पहले उसको जो शेयर होल्डर है उसको नोटिस मिलनी चाहिए। अब शेयर होल्डर को क्या करना है, उसे 14 डेज का टाइम मिला है तो 14 दिन के अंदर जो बैंक बताई गई है वो बैंक पे जाके उसे ये कॉल मनी जो है वो भरना पड़ेगा। Bank credit the call money receive to the account of call on share. Bank क्या करेगी, जो शेयर होल्डर ने जो पैसा भरा वो कॉल ऑन शेयर का जो अकाउंट खोला था उसके अंदर वो डिपॉजिट करेगी यानी कि क्रेडिट करेगी। And retains the paying slip, और जो पेइंग स्लिप यानी जो हम लोग डिपॉजिट की जो स्लिप भरते हैं ना उसको पेइंग स्लिप बोलते हैं, वो डिपॉजिट स्लिप अपने पास रखेगी bank. And returns the notice and the receipt to the share holder, और जो शेयर होल्डर जो पैसा भरने के लिए बैंक पे आया उसे जो नोटिस है वो नोटिस उसको वापस कर देगी और उसका रिसिप्ट देगी कि भाई आपके पास से इतना रुपया जो भरना था वो बैंक को मिल चुका है, उसकी एक रिसिप्ट उसको शेयर होल्डर को वो लोग दे देंगे।
Bank sends pay in slip to the company. और जितनी भी पे इन स्लिप यानी जो जो शेयर होल्डर्स बैंक में पैसा भरने के लिए आए थे, तो जो डिपॉजिट स्लिप जो उन्होंने भरी थी वो सारी डिपॉजिट स्लिप सब कलेक्ट करेंगे और वो सारी कलेक्ट करके बाद में किसको सबमिट करेंगे, कंपनी को। ये लोग बैंक वाले जो है वो कंपनी को सबमिट करेंगे। Now the last point, recording call money received in call list. The secretary records the call received in register of the members on basis of pay in slip and prepare a list of calls not received. This list is then presented to the board of director for further action. Secretary फिर क्या करेगा, जो बैंक के पास से जो पे इन स्लिप आई थी उसके जरिए पूरा एक रजिस्टर ऑफ मेंबर्स है उसके अंदर ये पूरा नोट डाउन करेगा कि भाई किस किस का अमाउंट आ चुका है। अब वो सारा जब नोट डाउन कर दिया तो उसे पता चलेगा कि अभी भी कितने लोगों का पैसा आना बाकी है। फिर जितने लोगों का पैसा नहीं आया यानी जो कॉल मनी जो नहीं आया उसकी एक लिस्ट बनाएगा और वो लिस्ट जो है वो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को प्रेजेंट करेगा यानी उनके हाथ में देगा। अब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है उसकी फर्दर एक्शन लेंगे। फर्दर एक्शन में क्या हो सकता है, तो उसको एक और टाइम लिमिट शायद तो दिया जा सकता है। अब उसके पास जो पैसा नहीं भरा है तो उसके ऊपर इंटरेस्ट भी चार्ज कर सकते हैं, अगर इंटरेस्ट चार्ज नहीं करना तो उसको डायरेक्टर वेव ऑफ भी कर सकते हैं। और अगर ये भी नहीं होता है और भी अगर टाइम दिया और अगर उसमें भी अगर पेमेंट नहीं करता है तो फिर कंपनी क्या करेगी, कंपनी जो है उसके शेयर्स को फॉरफिट करेगी यानी शेयर अपने कब्जे में ले लेगी। अब जो शेयर होल्डर जिसने अभी तक जितना पैसा भरा था वो पैसा भी उसका गया और शेयर भी उसके खाते में यानी उसके डीमैट अकाउंट में नहीं रहेंगे। तो शेयर फॉरफिचर के लिए जो है वो हम एक अगला एक वीडियो बनाएंगे, उसके अंदर हम लोग उसके बारे में डिटेल में यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो ये थी हमारी प्रोसीजर share call की। अब हम देखते हैं कि जो कंपनी का जो सेक्रेटरी है उसकी क्या ड्यूटीज होती है share calls के रिगार्डिंग। तो पहला है verifying provision in the articles of the company regarding making calls. पहले वो वेरीफाई करेगा कि भाई कंपनी का जो आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन उसके अंदर ऐसा कोई Provision है कि नहीं है कि भाई हम लोग जो शेयर है उसको हम लोग इश्यू हम लोग कर सकते हैं कॉल्स के अंदर। तो पहले ये Provision को चेक करेगा। Second, to get the resolution of making calls passed in the meeting of the board of director. बाद में एक मीटिंग कंडक्ट करवाएगा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की और उसके अंदर एक रेजोल्यूशन को पास हुआ कि नहीं हुआ वो चेक करेगा। फिर issue notice in newspaper 7 days before closure of register of members and register of share transfer before making calls. जब कॉल करना है उसके 7 दिन पहले जब हम जो रजिस्टर जो क्लोज करने वाले हैं शेयर ट्रांसफर रजिस्टर और रजिस्टर ऑफ मेंबर, ये दोनों जब हम रजिस्टर क्लोज करने वाले हैं उसके 7 दिन पहले वो न्यूज़पेपर के अंदर एक नोटिस देगा। फिर preparing list of members whose calls are in arrears and sending notice to each such share holders. Calls in arrears का मतलब कि अभी भी किसका पेमेंट आया नहीं है, जिसका पेमेंट आया नहीं है वो बोलते कॉल्स इन एरियर्स, यानी अभी तक ये कॉल यानी इंस्टॉलमेंट का पैसा आया नहीं है। तो जब बैंक से उसको पेइंग स्लिप मिली थी तो उसने मेंबर रजिस्टर के अंदर उसने नोट डाउन किया, नोट डाउन किया, फिर उससे पता चला कि इतने शेयर होल्डर्स के अभी तक पेमेंट आया नहीं है, तो उसकी एक लिस्ट बनाएगा और वो लिस्ट होगी, उसको क्या बोलेंगे, कॉल्स इन एरियर्स की members whose calls are in arrears, ये एक इसका लिस्ट बनाएगा। Opening a bank account for collecting amount of calls on share. अब यहाँ पे सेक्रेटरी की ही ड्यूटी है, जब एप्लीकेशन का टाइम था तब भी उसको ड्यूटी थी कि एस्क्रो अकाउंट खुला है। अभी यहाँ पे कॉल्स की बात आ रही है तो कॉल्स के टाइम पे भी उसे बैंक में एक अकाउंट खुलाना है, कॉल्स ऑन शेयर ये बैंक में जाके खुलवाएगा। फिर making note of call money received in the register of members based on the paying slip and preparing list of members from whom call money is not received and presenting the same before board of director. जो बैंक के पास है उसे पेइंग स्लिप आई थी, उससे वो रजिस्टर जो है मेंबर रजिस्टर उसके अंदर वो मेंशन करेगा और उसी में से फिर लिस्ट निकालेगा कि कितने लोगों का अभी तक पेमेंट आया नहीं है और वो लिस्ट फिर प्रेजेंट करेगा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के पास। तो ये सारी जो, अ, ड्यूटीज़ थी, रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वो सारी की सारी किसकी है, वो सब के सब हमारा जो कंपनी का जो सेक्रेटरी होता है उसकी ये सब ड्यूटीज़ थी। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ कि शेयर कॉल्स वाला जो टॉपिक आज हमने यहाँ पे कवर किया है वो आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर कोई डाउट है आपको तो आपके कमेंट्स के जरिए मुझे आपका क्वेश्चन पूछ सकते हैं और अगर वीडियो अच्छा लगा है फ्रेंड्स तो आपके रिव्यूज़ भी मुझे कमेंट के जरिए भेजिए। और ये वीडियो अगर आपको सही में अच्छा लगा है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इसको शेयर करें और इसको लाइक करें और अपने फ्रेंड्स को भी बोलिए कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें। ओके फ्रेंड्स, हम लोग नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम लोग कवर करेंगे शेयर फॉरफीचर क्या होता है और उसके बारे में उसकी क्या प्रोसीजर है, वो सब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में हम लोग कवर करेंगे। चलिए friends, bye bye, take care.